किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों आज हम बात करने वाले हैं वैरायटी जीरो दो सौ अड़तीस जो ganna होता है या और भी जो पंद्रह जीरो तेईस ganna होता है, जो और भी इससे अदर जो गन्ने होते हैं, गन्ने की वैरायटी होती है, उसमें urea ka upyog कैसे करें। किसान भाइयों अब तक का सबसे जो घातक बीज है गन्ने का, जो सबसे ज़्यादा उत्पादन निकालने वाला बीज है, वह है जीरो दो सौ अड़तीस। किसान भाइयों इससे ज़्यादा आज तक कोई भी बीज हो गन्ने का, वह उत्पादन ज़्यादा निकाल करके नहीं दे सका। किसान भाइयों हाँ, हो सकता है कि आने वाले समय में इससे भी अच्छा बीज आ जाएगा जिसमें रोग कम लगेंगे, उत्पादन ज़्यादा निकलेगा, लेकिन अब तक का जो सबसे घातक बीज है, सबसे ज़्यादा उत्पादन निकालने वाला बीज है, वह है वैरायटी जीरो दो सौ अड़तीस। तो किसान भाइयों आज इसमें urea के उपयोग के बारे में बात करने वाले हैं कि किस तरीके से कितनी मात्रा में urea का उपयोग, urea का उप, जो urea खाद होती है, नाइट्रोजन खाद होती है, उसका उपयोग हम अपने गन्ने में करना चाहिए जिससे कि गन्ने में रोग ना लगे। बहुत से किसान भाई सोचते हैं कि urea का ज़्यादा उपयोग करेंगे तो गन्ने में ज़्यादा रोग लगेगा, या नहीं करेंगे तो गन्ने में पीलापन आ जाएगा और गन्ने की बढ़वार भी अच्छे से नहीं चलेगी। तो किसान भाइयों आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप urea ka upyog करिए। किस तरीके से करना है आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है, कितनी मात्रा में करना है वह भी सब ये आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। आप वीडियो में अंत तक में रहिए और यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और किसान भाइयों वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो किसान भाइयों बात करते हैं कि urea कितनी मात्रा में उपयोग में लानी चाहिए। किसान भाइयों यदि urea के कार्य की बात करें, urea कार्य होता है गन्ने में, जो हमारे गन्ने की फसल होती है उसमें क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ाना, जिससे कि पौधे की जो खाना बनाने की प्रक्रिया होती है वह अच्छे से कार्य कर सके और वह हमारा पौधा नाइट्रोजन लेकर के अच्छी बढ़वार कर सके। और यदि हमारे गन्ने के खेत में कोई पीली पत्तियां हो रही है, पीलापन देखने को मिल रहा है, वह भी हरा भरा हो सके, यह urea का काम होता है। और किसान भाई जो गन्ने की लंबाई बढ़ाता है, गन्ने की ग्रोथ चलाता है, वह urea ही चलाता है। किसान भाइयों, किसान भाई डरते हैं कि urea ka upyog कैसे करना चाहिए, किस तरीके से करना चाहिए। तो किसान भाई जो ज़्यादातर रोग urea के देखने मिलते हैं वह मिलते हैं जब हमारा जुलाई के बाद से, जुलाई के बाद में बरसात शुरू हो जाती है और यदि उस समय पर किसान भाई urea ka upyog करते हैं तो उन्हें ज़्यादा जो अपने गन्ने में रोग ज़्यादा लगने की संभावना होती है। यदि आपके गन्ने में रोग लग गया, आप उस पर स्प्रे या खाद ऐसे डालते हैं तो किसान भाई फिर भी उसे रोग से बाहर निकलने में पंद्रह से बीस दिन लग जाते हैं और पंद्रह से बीस दिन में ganna की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो पाती, जिससे कि हमारा उत्पादन आने वाले समय में कम निकलता है। लेकिन किसान भाई urea के उपयोग की बात करें तो हर पानी पर आप पाँच किलोग्राम प्रति बीघा के हिसाब से urea ka upyog कर सकते हैं। आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं, नहीं है, आपके खेत में कोई भी रोग नहीं लगेगा यदि आप पाँच किलोग्राम प्रति बीघा के हिसाब से urea का इस्तेमाल करते हैं। आप गन्ने में हर पानी पर पाँच किलोग्राम पहले पानी पर भी कर, पहले पानी पर कर दिया आप, फुटाव के लिए urea की आवश्यकता होती है, दूसरे पानी पर करिए, तीसरे पर करिए, हर पानी पर आप पाँच किलोग्राम प्रति बीघा के हिसाब से urea ka upyog करिए। उससे ज़्यादा आप urea ka upyog बिल्कुल भी ना करें। यदि उससे ज़्यादा urea ka upyog करते हैं तो हमारे गन्ने को एकदम से ज़्यादा नाइट्रोजन मिलेगी और किसान भाइयों जब ज़्यादा नाइट्रोजन मिलेगी तो उसमें जो कीट होते हैं उसका अटैक भी ज़्यादा बनेगा। और किसान भाइयों आप कोशिश करिए कि पहला पानी छोड़ करके हो सकता है, हो सके तो आप पहले पानी पर कोराजन वगैरह कर दें अपने खेत में, लेकिन किसान भाइयों यदि आप पहले पानी पर नहीं डाल सकते तो आप दूसरे या तीसरे पानी पर एक घातक कीटनाशक यानी कि जिसका रिजल्ट हमें 2 से 3 महीने तक मिल सके, ऐसे कीटनाशक का उपयोग कर ले जिससे कि आपके खेत में रोग आए ही ना। यदि क्या कि किसान भाइयों रोग आ जाता है, स्प्रे कर दी, खाद डाल दिया, रोग चला गया। लेकिन किसान भाइयों आप रोग आने से पहले ही खाद डालते हैं। यदि आप रोग आने से पहले कीटनाशक दवाई का उपयोग कर ले, देखो आप देखिए कि रोग आ गया तब भी इस्तेमाल करनी है और नहीं आया तब भी करनी है। किसान भाइयों ऐसा तो होगा ही नहीं कि रोग हमारे गन्ने में ना आए, इसलिए आप पहले या दूसरे पानी पर ही आप अपने खेत में ऐसे कीटनाशक का उपयोग कर लीजिए जिससे कि आपके खेत में ज़्यादा लंबे समय तक कोई कीट का प्रभाव ना हो सके। और दूसरा किसान भाई यूरिया की बात करें तो जुलाई तक 15 से 20 25 जुलाई तक आप जुलाई के महीने से पहले पहले आप अपने गन्ने में 5 किलोग्राम प्रति बीघा के हिसाब से यूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे आपके खेत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप यूरिया की मात्रा आपके गन्ने को केवल इतनी ही मिलेगी जितने की उसको चाहिए होगी। तो किसान भाइयों आप निश्चिंत रहिए, आपके गन्ने में कोई रोग नहीं लगेगा। किसान भाइयों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।